do gaon ki nand के घर आई do shahri bhabhiyan. मोनिका दीदी, कल हमारे तीनों बड़े भैया अपनी पसंद की जीवन साथी से शादी करने वाले हैं। मम्मी पापा के जाने के बाद हम बहुत अकेले रहते थे, लेकिन अब हमारे साथ तीन तीन भाभी रहेंगी, जिनके साथ हम खूब मस्ती करेंगे, खूब बातें करेंगे। हाँ, अपनी तीनों भाभी के आने के बाद अब हमें अकेलापन महसूस नहीं होगा। चल जल्दी से तीनों भैया का खाना तैयार कर दे, भैया आते ही होंगे।
दोनों बहनें मिलकर खाना बना रही थीं। इतने में उनके तीनों बड़े भाई आ जाते हैं, जो कि दोनों के लिए नए नए लहंगे लाए थे। चारू, मोनिका, देखो हम तुम दोनों के लिए क्या क्या लेकर आए हैं। लहंगे, चूड़ियां, सैंडल और ये तुम्हारी फेवरेट मिठाई और गोलगप्पे भी। जल्दी बता क्या खाएगी?
भैया जो भी है हम साथ में मिलकर खाएंगे। देखिए हमने आपका फेवरेट खाना भी बनाया है, जल्दी से आ जाइए। और आप जो हमारे लिए सामान लाए हैं वो अचानक से क्यों? हाँ भैया, इतना सब हमारे लिए क्यों? और ये लहंगा कहाँ पहनेंगे हम?
अरे मेरी पगली बहनों, कल तुम्हारे तीनों भाई शादी करने वाले हैं। ज्यादा बड़ी नहीं, छोटी सी करेंगे, इसलिए तुम्हारे लिए कपड़े ले आए हैं।
भैया आप सबकी पसंद अच्छी ही होगी। अब जल्दी से अपने कपड़े बदलकर खाना खाने के लिए आ जाइए। वैसे भी बहुत गर्मी हो रही है, खाना भी ठंडा हो रहा है।
अरे आते हैं आते हैं। तीनों भाई हाथ मुंह धोकर कपड़े बदलकर अपनी दोनों बहनों के साथ प्यार से कूलर के सामने बैठकर खाना खाते हैं। अरे वाह छोटी, ये खाना तो बहुत अच्छा बनाया है। अरे ये तो है, हमारी दोनों बहनें बहुत समझदार हैं, लेकिन अब से तुम्हें काम करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, तुम्हारी भाभी आकर घर संभाल लेंगी।
ये तो है भैया, लेकिन हम भी उनकी मदद करेंगे। एक बात बोलूं भैया, मैं कहना नहीं चाहती, पर मन में एक डर सा है। मम्मी पापा के जाने के बाद अब आप तीनों ही हैं जो हमारे हैं, भाभी भी आ जाएंगी। बस आप अपनी दोनों बहन को छोड़कर अब कहीं मत जाना। हाँ भैया, वो सामने वाली निशा है, उसकी भाभी के आने के बाद उसके भैया बदल गए थे, अब वो बहुत परेशान रहती है।
अरे तुम दोनों चिंता मत करो, तुम्हारे भाई ऐसे नहीं हैं, हमेशा तुम्हारे साथ रहेंगे।
भैया।
फिर पांचों भाई बहन खूब बातें करते हैं। सुबह कब हो जाती है पता ही नहीं चलता। फिर दोनों बहनें अपने भाभी के गृह प्रवेश की तैयारी करती हैं और अपने तीनों भाई का सेहरा सजाकर उन्हें मंदिर ले आती हैं, जहां वो तीनों मयंक, दुष्यंत, नवीन अपनी पसंद की लड़की से शादी कर लेते हैं और बहनें अपनी भाभियों का बड़े प्यार से गृह प्रवेश करती हैं।
भाभी, दाहिने पैर से धीरे से कलश गिराकर अंदर आ जाइए।
तभी तीनों भाभियां घर के अंदर आ जाती हैं और जब अपने पतियों के साथ कमरे की तरफ आगे बढ़ती हैं तो दोनों बहनें रास्ता रोक लेती हैं।
अरे अरे भाभी, इतनी भी जल्दी क्या है? भैया हम दोनों आप सबको अंदर नहीं जाने देंगे, पहले हमारा नेक निकालिए। ये क्या बदतमीजी है? लूटने का नया तरीका है क्या? मयंक, तुम्हारी बहनों का ये? हम्म?
नहीं भाभी, ये तो एक छोटी सी रस्म होती है बस।
हाँ शिल्पा, ये रस्म है। फिर तीनों भाई अपनी बहनों को पैसे निकाल कर दे देते हैं। तीनों भाई अपनी पत्नियों को कमरे में ले जाते हैं। जो भी तीन भाभियों को चाहिए होता है, नंद उन्हें खाने पीने का रूम में लाकर ही दे देती है। अगले दिन दोनों नंद अपनी तीनों भाभी से कहती हैं।
भाभी भाभी, आज आप तीनों खाने में क्या बनाने वाली हैं? आज आप तीनों की पहली रसोई है ना? हाँ भाभी, बताइए ना, आप क्या बनाएँगी? भैया को तो मटर मशरूम बहुत पसंद है, आप वो बनाओगी? और मीठे में आलू का हलवा? व्हाट, इन्हें आलू का हलवा पसंद है? ओ my God, ये कैसे खा सकते हैं? आलू के परांठे होते हैं ना कि हलवा। और फर्स्ट ऑफ ऑल मुझे ये बनाना नहीं आता। हमें जो बनाना आता है हम अपनी पसंद का बना लेंगे। किचन दिखाओ। भाभी ये रहा किचन, इस मिट्टी के चूल्हे पर आप तीनों खाना बना लेंगी ना? व्हाट, मिट्टी का चूल्हा? इस पर हमने कभी खाना नहीं बनाया, हम कैसे बनाएंगे? हाँ, मुझे भी इस पर खाना बनाना नहीं आता। भाभी आप चिंता मत कीजिए, हम दोनों आपकी मदद करवाएंगी।
दोनों नंद अपनी भाभी की मिट्टी के चूल्हे पर खाना बनाने में मदद करवाती हैं। गर्मी से उनका बुरा हाल हो जाता है और आधा खाना बीच में वो छोड़ देती हैं।
बस बस, अब हम और खाना नहीं बना सकते, बहुत गर्मी है यहाँ गांव में तो। नवीन तुम कैसे रह लेते हो गांव में?
अरे धीरे धीरे आप सबको आदत हो जाएगी, डोंट वरी।
फिलहाल तो मुझे ये गर्मी लग रही है, लेकिन आप दोनों भी चलिए, हमारी नंदे कर लेंगी काम।
तभी तीनों भाभी अपने अपने कमरे में चली जाती हैं और बेचारी दोनों नंद गर्मी में खाना बनाती हैं। ऐसे ही तीन चार दिन गुजर जाते हैं। गांव की गर्मी में रहना शहर की तीनों अमीर भाभी के लिए मुश्किल हो रहा था और कूलर से उन्हें इतनी ठंडक नहीं मिलती, तो रविवार के दिन तीनों अपने पतियों से शहर जाने की बात करती हैं।
बस बहुत हो गया मयंक, अब मैं यहाँ एक और पल नहीं रुक सकती। ये घर नहीं आग की भट्टी है जिसमें कूलर भी काम नहीं कर रहा। हाँ दुष्यंत, अब मैं भी यहाँ नहीं रहूंगी, हम सब शहर रहने चलेंगे, तुम भी अपना काम वहीं देख लेना। मुझे अलग से कहने की जरूरत नहीं है नवीन, मैं भी नहीं रहूंगी। भाभी, भाभी आप ऐसा क्यों कह रही हैं? हमसे कोई गलती हुई है क्या? आप सब हमें छोड़कर चले जाएंगे? हाँ जाएंगे। मयंक जवाब दो।
पर बात क्या है, कूलर है तो सही यहाँ पर।
अरे तुम्हें समझ नहीं आता मयंक, अभी अभी शादी करके आए हैं, अगर तुम्हें हमारे साथ ऐसे ही करना है तो हमें लेकर क्यों आए? तुम दोनों रोकर अपने आंसू दिखा रही हो, क्या चाहती हो तुम्हारे तीनों भैया की नई शादी बर्बाद हो जाए? तो बोलो अपने भाई को कि हमारे साथ चले। भैया भाभी बिल्कुल ठीक कह रही है, उन दोनों को यहाँ पर रहने में तकलीफ हो रही है, तो आप ले जाओ, हम दोनों यहाँ रहकर घर संभालेंगे।
पर तुम दोनों कैसे रहोगी यहाँ पर?
हम रह लेंगे भैया, आप जाइए, भाभी यहाँ पर रह नहीं पा रही कभी, इसीलिए उन्हें शहर में ही ले जाइए।
ठीक है, तुम दोनों अपना ख्याल रखना। आज रविवार है, आज ही चले जाते हैं। बॉस को बोल देंगे कल तक शिफ्टिंग करवा देंगे।
दोनों बहनों का कलेजा फटने को आया था, लेकिन मुस्कुराहट के पीछे अपना दर्द छुपा लेती हैं और अपने तीनों भैया भाभी को शहर के लिए रवाना कर देती हैं। दो तीन महीने बीत जाते हैं, अब भैया भाभी शहर में ही खूब अच्छे से रहते थे। वहीं दोनों बहनें बेचारी घर के राशन के लिए परेशान हो रही थी, क्योंकि इस बार उनके भाई ने पैसे नहीं भेजे थे। दोनों बहनें दुकान से उधार राशन लाती हैं, तभी पड़ोसनें कहती हैं।
अरे सुमन, देख कैसे तीनों भाई अपनी पत्नियों के आने के बाद बेचारी बहनों को यहाँ गांव में छोड़कर चले गए, वो भी अकेला। हाँ, और खुद शहर में बस गए। आंटी, हमारे घर परिवार की चिंता मत कीजिए, हमारे भैया हमसे रोज बात करते हैं, उन्होंने हमें अकेला नहीं छोड़ा, समझिए आप।
इतना कहकर दोनों बहनें घर में चली जाती हैं। वहीं दूसरी तरफ शहर में तीनों भाभियां कहती हैं,
<laughs> अच्छा हुआ जो गांव के जंजाल से निकलकर यहाँ गए, वरना गर्मी में ही सड़ते रहते। हाँ, पर अब हमारी ननंद पता नहीं कैसे रह रही है। मिट्टी का चूल्हा, ऊपर से एसी भी नहीं है, ना हमें वहाँ के एटमॉस्फेयर में रहने की आदत है। सबसे बेस्ट तो अपना शहर ही है। अब हमें तीन महीने से ज्यादा होने को आए हैं, है ना? कोई बात वगैरह की हमने एक बार अपनी ननंद से मिलने चल लेते हैं, देखें कैसे रह रही हैं। <laughs> हाँ चलो अपने पुराने ससुराल में घूम कर आते हैं।
तीनों भाभी गांव में अपनी दोनों नंदों से मिलने आती हैं और अपनी भाभियों को देख दोनों नंद के चेहरे पर मुस्कुराहट आ जाती है। बेचारी बड़ी मुश्किल से सिर्फ एक वक्त का खाना खाकर ही गर्मी में रह रही थी और अब उनका कूलर भी खराब हो चुका था। तभी दोनों नंद भाभी की खातिरदारी करने में जुट जाती हैं।
भाभी ये लीजिए, आप तीनों के लिए ठंडा ठंडा शरबत। अरे वाह चारू। भाभी शरबत के साथ आप तीनों के लिए गर्मा गर्म समोसे खाइए ना। हाँ खा रहे हैं, तुम भी खा लो। नहीं भाभी आप खा लीजिए। समोसे भी सिर्फ तीन लाई थी और इसके पैसे अभी हलवाई वाले को दिए नहीं हैं। घर में सिर्फ सौ रुपये पड़े हैं। अगर भाभी दो दिन के लिए भी रुकी तो अच्छा अच्छा खाना इतने में नहीं बना पाएंगे। अब तो दुकान वाला भी उधार नहीं देगा। क्या करूं? अरे हाँ, मैंने अपनी गुल्लक में से दो सौ रुपये छोड़ दिए थे, उसी से ही काम हो जाएगा। क्या हुआ, कि सोच में पड़ गई हो चारू तुम? वैसे हम कुछ दिन अपनी नंदों के साथ गर्मी में ही रह लेंगे। सच भाभी, हम आपके आने से बहुत खुश हुए हैं। आप बताइए ना, आपको क्या क्या खाना है, हम सारा इंतजाम करेंगे।
फिर तीनों भाभी अपनी पसंद बता देती हैं, जिसके बाद वो दो तीन दिन तक अपनी भाभियों की खूब सेवा करती हैं।
दीदी, हमने अभी भाभी की अच्छी सेवा की है, है ना? हमें उन्हें इतना प्यार तो दिया ही है कि वो यहाँ रहने पर मजबूर हो जाएं। हाँ चारू, बस भाभी यहाँ रुक जाएं। अरे तुम दोनों कहाँ रह गई हो? जल्दी आओ, तुम्हारे भैया हमें लेने के लिए आने ही वाले हैं। भाभी आप हमें छोड़कर मत जाइए, हम आप तीनों की और भैया की हमें बहुत याद आती है। अब हम और अकेले नहीं रह सकते। प्लीज प्लीज भाभी रुक जाइए ना यहाँ पर। अरे तुम्हें उंगली क्या पकड़ा दी, तुम तो पूरा हाथ पकड़ने चली गई।
हम तीनों यहाँ पर तुम्हारा हालचाल पूछने आई थी, बस ने नहीं। चलो यहाँ से दीदी।
इतने में तीनों के पति आकर सब सुन लेते हैं। बस बहुत हो गया। हमारी दोनों बहनें गांव में अकेली रहकर इतना परेशान हो गईं और तुम तीनों में से किसी को उसका दर्द दिखाई नहीं दे रहा।
मतलब अब यहीं पर फिर से गर्मी में मरने लग जाएं? अगर तुमको रुकना है तो रुको, हम तो जा रहे हैं। हाँ दीदी चलो।
हाँ जाओ जाओ, अब हम अपनी बहन के साथ ही यहाँ पर रहेंगे। अपनी पत्नियों की बातों में आकर बहुत बड़ी गलती हो गई। चारू, मोनिका, अपने तीनों भाइयों को माफ कर दो।
नहीं नहीं भैया, हम आपसे छोटे हैं, आपको माफी मांगने की कोई जरूरत नहीं है। हालात ही बुरे थे, आप भाभी को जाने मत दो।
देखा, अभी भी मेरी बहनें तुम सबके बारे में सोच रही हैं, लेकिन तुम्हें फर्क ही नहीं पड़ता। अपने पतियों से बहस करने के बाद भाभियों को अपने पति और नंद के दर्द का एहसास होता है। इसके बाद वो जाने से इनकार कर देती हैं।
चारू, मोनिका, हम तीनों को माफ कर दो। अपने स्वार्थ में आकर हमने तुम भाई बहनों को अलग कर दिया, लेकिन अब हम यहीं रुकेंगे। माफी की कोई बात नहीं भाभी, लेकिन तीनों भैया का बिजनेस तो अब शहर में ही है।
तो क्या हुआ, अब हम तुम दोनों को भी वहां ले चलेंगे, पर अब से तुम दोनों अकेली नहीं रहोगी। तीनों भाई अपनी दोनों बहनों को गले से लगा लेते हैं, जिसके बाद सब कुछ ठीक हो जाता है और गांव का घर बेचने के बाद तीनों भाई अपनी बहनों को शहर में ही ले जाते हैं और वहां हंसी खुशी रहने लगते हैं।